वेल्कम तेन एकेडमी होप युवाइज आ डूई एक्शुटली फाइन वेल्कम अगें तो दे स्पेशल सीरीज राश्तान गॉवर्मेंट स्कीम सेंड प्रोग्रम राश्तां तरकर की योजनाय और कारेक्रम स्पेशल सीरीज इसलिए बिकाज राश्तान के सभी गॉवर्मेंट एक्शाम्स जो भी होने वाले हैं कॉंपिटिटिव एक्शाम्स के उन सभी में इन स्कीम से कॉश्टन 110 परसेंट आने वाले हैं तो आज की जो हमारी स्कीम है वो है मुख्यमंतरी अनुप्रती कोचिंग योजना और यह स्कीम जो है इंपोर्टेंट तो ही एक्शाम के लिए जो बच्चे कोचिंग कर रहे हैं और जो बच्चे आने वाले समय में कोचिंग करने वाले हैं उनके लिए भी इंपोर्टेंट है और जिनके कुछ अमांट को लेकर के कंफिजन्स हैं वो भी सिस्के में मैं दूर कर दूँगा सो मुख्यमंतरी अनुप्रती कोचिंग योजना चीफ मिनिस्टर अनुप्रती कोचिंग और कमेंट मैं जरूर बता है कि क्या आपने से सीखा और क्या हमको इंप्रूव करना चाहिए और हमें फ्रेंज के साथ जरूर शेयर करें बिकॉस शेरिंग इस केरिंग तो आज की स्किम को स्टाट करते हैं मुख्यमंतरी अनुप्रती कोचिंग योजना राजस्तान लोग सेवा आयोग की परिक्षा के लिए दे राशी जब मुख्यमंतरी अनुप्रती कोचिंग योजना है ये किसके लिए पर तो ये जान लीजिए विबिन प्रफेशन कोर्सेज में प्रवेश लेने तता सरकारी नौकरी ये तो प्रत्यों की परिक्षाओं की तैयारी के लिए मुख्यमंतरी अनुप्रती कोचिंग योजना लागू करने की घोषना थी और अब लागू हो चुकी है राजस्तान में हो रहा है 15,000 इसमें कक्षा 11-12 के अकेडमिक कष्षा 10, 12 के अकेडमिक कोर्सेज तता कॉलेज के अंतिम दो वर्षों में रोजगार है तो प्रोफेश स्टेंट ही नहीं क्लांस 11 और कोचिंग करवाई जाएगी और कोच कॉलेज के बाद आप कॉंपेटिटिव एग्जम की प्रिपरेशन करते उसके लिए कोचिंग संसानों में मादन से तैयारी करवाई जाएगी इसमें करमाश से 55,000 सातर शातर हैं प्रति वर्ष लाबानवित होंगे इसको बढ़ा करके अब 15,000 कर दिया गया है हर साल 15,000 स्टुडेंट्स को लाबानवित किया जाएगा मुख्यमंतरी अनुपरती कोचिंग योजनम में अब पोर्टल पर आवेजन होगा पेपरलेस ने प्राफदानों के साथ 15 जून से खुलेगा पोर्टल अभ्यारती से ऑनलाइन आवेजन 1 जुलाई से 31 जुलाई तक आमंतरत किये जाएंगे आवेजन से वरियता सूचित त मतलब अगर आप बात करते हैं RAS की और RJS की ठीक है RS RJS जो भी फर्स्ट ग्रेड जॉप से रास्तन गवर्मेंट की उनके लिए प्रारभ में प्रिक्षा मतलब प्री एग्जम जो होता है प्री एग्जम अगर पास कर लेते होता आपको मिलेंगे 25,000 रुपा प्री एग्ज एठा कोचिंग सेंटर अलोकेट करेंगी उस कोचिंग सेंटर में प्रेपरिशन करने के बात आप अगर पास हो जाते हो प्री एग्जम में प्री इसे होने के 20,000 प्रवाइड के जाएं प्रवाइड के जाएं फिर आ जाती है मुख्ये मंत्रिया अनुप्रती कोचिंग योजना 2022 के तहत मिलने वाली प्रवस्तान राशी ठीक है 2022 में सको बदल दिया स्टाटिंगे रखी गए थी 2022 में सको चेंज गर दिया अकिल वारतिया शिवल सेवा परिक्षा है तो दी जाने वाली प्रोथ्सान राशिया अकिल वारतिया बात हो लिए मतलब UPSC की बात हो लिए UPSC का आप अगर प्री एक्जम पास कर लेते हो तो 55,000 रुपर मिलेंगे और अगर इंटर्यू पास कर लेते हो तो 5,000 रुपर मिलेंगे टोटल आपको एक लास रुपय प्रोवाइड किये जाएंगे गवर्मेंट आफ राजस्तान के द्वारा तो इसके exam view of points से important points देख लेते हैं पहला point है पांच जून 2021 को मुख्यमंत्री अनुपरती कोचिंग योजना शुरू की गई थी मुख्यमंत्री अनुपरती कोचिंग योजना शुरू की गई थी इस योजना को उद्देश आर्थिक तंगाली से घरस्त प्रदेश के मेधावी प्रतिभावन पातर विध्यारतियों को अपने सुनेरे भविष्ट की तयारी के लिए विबिन प्रफेशनल कोर्स वे प्रतियों की परिक्षाओं की उत्कृष्ट तयारी के अवसर प्रदान कराना है ठीक है जो बच्चे गरीब फैमिली से आते हैं जो बच्चे प्रॉप बिजनस में एंटर हो जाते हैं चोटे मिटे बिजनस के मतला किसी और के बिजनस में ऐसे वर्कर घुज जाते हैं और वहां पर काम करने लगते हैं पांच जा साथ अजार की राशी पर उनके लिए यह स्कीम है कि आप फॉर्म लगाईए चीफ मिनिस्टर अनुपरति कोचि करते हो तो उसके बाद एक फीज दी जाएगी जिससे आपके फैमिल्या आपके उपर प्रेशराइज ना हो कि पेपर पास होगो छोड़ के आजाओ तो वह नहीं करना पड़ेगा ठीक है दो अब्जेक्टिव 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 इस इस्कीम इस तो क्यारी नहीं कर पारे थे तो वह अब तैयरिक कर पाएंगे ठीक है पात्रता क्या इसकी eligibility क्या है अनुसुचित जाती अनुसुचित जन जाती अन्य पिछड़ा वर्ग अति पिछड़ा वर्ग अल्प संक्यक एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के विद्धाती पात्र है वो आठ लाग रुपे से कम है वो इसके लिए eligible है ऐसे विद्धाते जिनके माता पितार राज्य सरकार के कारमिक के रूप में मैट्रिक लेवल 11 11 तक का वेतन पराप्त कर रहे हैं ठीक है मैट्रिक लेवल L11 का L11 का वेतन ले रहे हैं मतलब बहुत कम सेलरी होती है वेतन ले रहे हैं तो वो भी इस स्कीम का बेनिफिट ले सकता है यह नहीं कि आपके पैरेंट्स अगर गवर्मेंट अप्लोई हैं और उनको L11 श्रेणी में है तो उनको इस उनके बच्चों को इस स्कीम का बेनिफिट मिलेगा प्राप्त कर रहे हैं प्राप्त होंगे किसी भी छातर सातराओं को इस योजना का लाब के वल एक एक वर्श की अध़ी तक दिया जाएगा। एक साल WILL मिलेगा। आपने एकुतरौश कर दिया आपको सिरफ एक साल के लिए इसका benefit दिया जाएगा। मतलब आपने 2021 में आप्लिकेशन लगाएbonna 22 में आपक्लिकेशन के लिए eligible नहीं रहोगे next time एक साल के लिए मिलेगा तयारी करिए government आपके पर पूरा पैसा खर्च करेगी coaching centers top class coaching centers को register किया गया इसमें आपको proper education provide करी जाएगी और उस education के basis पर आप आने वाले future में exams देख करके और benefits ले सकते हो eligibility students belonging to the scheduled caste, scheduled tribe, other backward classes, most backward classes, minorities and economically weaker section will be eligible whose annual family income is less than 8 lack per annum such student whose parents are drawing salary up to matriculation level 11 as state government person will be eligible any student will be given the benefit of this scheme for a period of one year only ठीक है अगर आपके parents L11 श्रेणी में हैं तो आपको benefit मिलेगा L11 श्रेणी में salary कम रहती है उससे उपर की जो श्रेणी जानी में salary कम रहती है तो आपको जो है इसका benefit मिलेगा इस scheme का यह ना सोचेंगी government employee तो benefit ने मिलेगा benefit जरूर मिलेगा लेकिन एक साल के लिए ही मिलेगा सभी students को SC, SC, OBC, EWC, MBC इन सभी category के students को एक साल के लिए यह benefit मिलेगा अब उस साल में exam हो या ना हो यह government की problem नहीं है और तैयार एक साल करने के बाद में आप फिर exam crack कर सकते हो संग लोग सेवा आयोग द्वारा आयोजित, सिविल सेवा परिक्षा, राज्तान लोग सेवा आयोग द्वारा आयोजित, RS, एवं अधिना सेवा, संयोत प्रतियोगी परिक्षा, सब इंस्पेक्टर, एवं 3600 grade पे या पे मेट्रिक लेवल 10 से उपर की 10 से उपर मतलब L11 व कराने वाले अभ्यारतियों को योजनक अलाग मिल सकेगा, फुल मिलाकर करके यह कहा रहा है, कांस्टेबल की जो 400 grade पे वाली वैकेंसी हैं, कांस्टेबल और LDC और INFP तयारी के लिए मिलेगा, उसके अलावा इंस्पेक्टर पोस्ट के लिए मिलेगा, RS, RJS, UPSC के लिए on Public Service Commission, sub- Inspector and sub- Inspector of sub-Ordinae Services, Combine Competitive Examination, Other Examination of above 3600 grade pay or pay matrix level 11 REET, grade conducted by Rajasthan staff selection commission candidate preparing for the examination, Constable Examijn et cetera, above pay 2400 pay matrix level 5 तो मिला कि यह बात है, Constable का, SI का, RS का और RS में जो Ordinate and Subordinate Services है, उनका, UPSC का, SI का, REIT, राज्तन करमचारी चाहन के द्वारा जो भी exams हो रहे हैं वो, उनमें आपको इस skim के तरूप preparation करवाई जाएगी, मतलब इसमें जयन और आयन और यह सबग भी पता नहीं डालें के नहीं डालें, लेकिन अभी जो मेरे information मिली है skim के site पर उस पर यही सारी चीज़े available है, जिसमें जयन और आयन यह सारे courses अभी available नहीं है जिसमें सिर्फ अभी रास्तन government exam के RPSC जो exam conduct करवा रही है, वो सारे exams इसमें cover किये गए है जिसमें officer grade भी है, constable grade भी है, teachers के लिए भी है, read के लिए भी है इन सभी के लिए इसमें available है और government अलग-अलग तरीके से payment करती है merit का निजारन बारवी एवं दस्वी के अंकों के अधर पर किया जाएगा, merit will be decided on the basis of 12th and 10th marks दस्वी और बारवी के जो आपके number है, उसके basis पर आपको application select और reject किया जाएगा और selection के बाद आपको किस exam की preparation के लिए भीजा जाएगा, वो भी decided होगा लाइक आपके marks है, 60% और आप चाहरें UPSC परिकरना, government उस पर appeal आपके सुनेगी कि UPSC की preparation कर सकता है लेकिन आपके eligibility भी चेक करने के बाद आपको field भी provide करने के government का काम है, ठीक है लाबारतियों से कम से कम 50% चात्रा होंगी, मतलब तोटल अगर 10,000 students को लिए जा रहा है, 10,000 में से 5,000 जो हैं वो लड़किया होंगी 5,000 लड़कियों को ये benefit दिया जाएगा, मतलब 50% females को रखा गया है अपना आवास, अपना आवास सोड़कर, अन्य शहर में प्रतिस्पित संस्थान से कोचिंग पराप्त करने वाले स्चात्र शात्राओं को भोजन वे, आवास के लिए 40,000 प्रति वर्ष अतरिक्त राशी उपलप कराई जाएगी 40,000 तरफी, 40,000 राशी का क्या टार्गेटयट है ? ठीक है 48,000 में से 40,000 आपको गवर्मेंट प्रवाइड कर लिए एन अडिशनल अमांट आप रूपीज 40,000 पर यर विल बी प्रवाइड़ फूर्ड अकॉमोडेशन फूर थे स्टुडेंट्स वो लेफ्ट दियर फार यर आपको अलवर से जैपूर अपना घर चोड़किए जाना पुत रहे बड़े शहर में बड़े शहर में हमार रहने खाना पीने का खर्चे होंगे उसमें उस खर्चे में 40,000 रुपर गवर्मेंट आपको प्रवाइड करेगी जिसमें आपको रहना खाना पिना है चलिज़ार रुपे पर येर प्रवाइड करेंगे पर येर का मतलब ये स्किम एक स्टुडेंट के उपर एक साल के लिए एलिजीबल है तो टोटल अगर आप राशन गवर्मेंट के लिए कर रहे हो तो टोटल आपको 50,000 रुपे प्लस 40,000 रुपे ये टोटल 90,000 रुपे का आपको benefit प्रवाइड कर रहे है और आप UPC के लिए कर रहे हो तो गवर्मेंट आपको टोटल 1,40,000 रुपे का benefit प्रवाइड कर रहे है जन जाती है चेत्रिय विकास विवाग समाजिक न्या एवम अधिकारिता अल्प संक्यक विबाग द्वारा इसका संचालन किया जा रहा अल्प समाजिक न्या अधिकारिता विबाग के नोडल विबाग है इसका जो नोडल डिपार्टमेंट होगा है सिस्किम का वो नोडल डिपार्टमेंट का है डिपार्टमेंट ऑफ सोचिल जस्टिस एंड इन्वार्मेंट ठीक है आप इस डिपार्टमेंट की साइट पर जाओगे तो आपको इसके लिए गालक से एक पर है वो मिलेगा लिंक उस पर जाकर आप फॉर्म वगयरा फिल कर सकते हैं राज्तन बज़र बज़र दोज़र 22 अच्छी गवर्मेंट जॉप्स मिल सके इन्दर आज़तन बज़र 2022 2022 2022-2023 इस बीन प्रपोज्ट टू बेनिफिट 15,000 स्टिटेंट्स बाइ एक्सपेंडिंग दा स्कोप ऑफ चीफ मिनिस्टर अनुप्रति कोचिंग स्किन ठीक है पंदर अजार स्टेंट्स को इस स्किम का मुख्यमंत्र अनुप्रति कोचिंग स्किम ठीक है इसका बेनिफिट टोटल 15,000 स्टेंट्स को मिलेगा अब गवर्मेंट ने इसके लिए बजट में भी प्राजान रखा है ठीक है तो क्या है कि टोटल मानलोब बजट है 15,000 क्रोड का 15,000 क्रोड के बजट में से टोटल 15,000 स्टुडेंट्स को यह गवर्मेंट यह इस बेनिफिट प्रवाइड कर रही है इसमें से एक लाग चालीस हजार तो UPSC की प्रेपरेशन के लिए दे दिए और 90,000 जो है वह और प्रेपरेशन के लिए गवर्मेंट पे कर रही है तो गवर्मेंट जो है एडिकेशन पे भी अच्छा खासा पेशा खर्च कर रही है अगर आप अभी तक हमारे इस वीडियो पर रुके रहे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दें शेयर कर दें लाइक कर दें आज के लिए अतना ही थैंकियो सो मच